नमस्कार दोस्तों, मैं Mahesh_jagotha स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर अपने YouTube channel jagotha_Pol.Science_classes में। दोस्तों आज हम बात करेंगे इंटरनेशनल स्टडीज़ के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। आ, ये जो टॉपिक्स हैं दोस्तों, ये सैद्धांतिक के साथ साथ ये कंसेप्चुअल भी हैं और एग्जाम्स में इस प्रकार के टॉपिक्स के बारे में आपको पता होना ही चाहिए। इससे आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है और आपके जो क्वेश्चन हैं उसको फिल करने की अप्रोच आपकी क्या हो जाती है, दुगनी हो जाती है। तो इसलिए हम इन टॉपिक्स के बारे में जिक्र करेंगे। तो आज हम दोस्तों जो टॉपिक्स लेंगे वो है अंजुस। अंजुस के बारे में हम आज जानेंगे anzus_kya hai, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। अंजुस एशियाई प्रशांत क्षेत्र में NATO का संस्करण शीत युद्ध के दौरान, जिसकी स्थापना अमेरिका, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया द्वारा मिलकर की गई। यह उल्लेखनीय है कि चीन के साम्यवादी होने और कोरियाई संकट जो आपका 1950 में आता है के बाद अमेरिका साम्यवाद के प्रसार को रोकने के लिए प्रतिबद्ध था। अंजुस संधि के तहत 1951 से ऑस्ट्रेलिया अमेरिका का एक औपचारिक सैन्य सहयोगी है। अब इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, ये बोलना क्या चाह रहा है। आ, दोस्तों NATO आ, का आपने जिक्र किया, NATO की स्थापना 1949 में होती है। तो 1949 में NATO की जो स्थापना होती है वो अमेरिका के द्वारा की जाती है, जिसमें उस समय कुल मिलाकर के 12 देश सम्मिलित थे, जो सोवियत संघ रूस के खिलाफ एक मनोवैज्ञानिक बढ़त बढ़ाने के लिए अमेरिका के द्वारा ये ट्रीटी की गई। और इसमें इस तरीके की बात की गई कि भाई NATO में स्थित 12 देशों में से भी किसी भी देश पे अगर कोई बाहर का देश आक्रमण करता है तो NATO में स्थित सभी देश ये सोचेंगे कि भाई उन पर आक्रमण हुआ है। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं ये सोवियत संघ रूस जो साम्यवादी था उस समय, और शीत युद्ध के दौरान आपको पता ही है कि 1945 के बाद शीत युद्ध स्टार्ट हो जाता है। अमेरिका और सोवियत संघ रूस के बीच 1945 के बाद बहुत सारी चीज़ें बिगड़ने लग जाती है, जैसे युद्धों की घटनाएं, आइडियोलॉजिकल उनकी जो क्राइसिस थे उनको लेकर के उन दोनों के बीच तनातनी चलती है और 1945 के बाद शीत युद्ध स्टार्ट हो जाता है। तो शीत युद्ध के स्टार्ट होने के बाद जब लगता है कि भाई अब दोनों महाशक्तियों के बीच तृतीय विश्व युद्ध होकर के रहेगा, तो आ, इस तरीके के तनाव का माहौल जब पैदा होता है तो अमेरिका और रूस के बीच एक बहुत ही राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक और दूसरे को डराने और धमकाने वाली प्रक्रिया चलती है, जिसी के एवज में NATO की स्थापना होती है। NATO की स्थापना का मुख्य उद्देश्य उस समय 1949 में सोवियत संघ रूस के प्रसार को रोकना था। तो उस समय NATO की जो कुल सदस्य संख्या थी वो 12 थी। अगर हम NATO की वर्तमान की बात करें तो NATO की जो वर्तमान सदस्य संख्या है वो 29 है, यानी 29 टोटल इसकी सदस्य संख्या है जो वर्तमान में भी NATO क्या विद्यमान है। अब हमने यहाँ पे बात की अंजुस की, तो अंजुस का जो जिक्र यहाँ पे किया जा रहा है वो एक NATO का संस्करण है एशियाई प्रशांत क्षेत्र में। NATO का संस्करण का मतलब ये है कि NATO ने उस समय यानी 1949 में जब NATO ने अपनी स्थापना की थी तो उस समय उसने सोवियत संघ रूस जो साम्यवादी था उसके प्रसार को कम करने के लिए उसने एक मनोवैज्ञानिक बढ़त बनाने के लिए NATO की स्थापना की थी। लेकिन अंजुस की जो प्रक्रिया है या अंजुस का जो जिक्र है वो NATO के एक संस्करण के रूप में ही है, जिसमें कहीं ना कहीं चीन जैसे साम्यवादी ताकतों को रोकने के लिए अमेरिका क्या था, प्रतिबद्ध था। तो इस तरीके से ये कहीं ना कहीं NATO का एक संस्करण रूप था जो कहीं ना कहीं उस समय जब NATO की स्थापना हुई थी उस समय भी साम्यवाद के प्रसार को रोकने के लिए ऐदत था और वर्तमान में भी साम्यवाद के प्रसार को रोकने के लिए ये ऐदत है। तो इस तरीके से ये अंजुस का हमने जिक्र किया। धन्यवाद।